हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए अभिषेक राज को और बेल आइकन को भी प्रेस।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं अभिषेक राज। आज बात करेंगे हम हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के बारे में, जिसमें रिक्रूटमेंट आया हुआ है अप्रेंटिसशिप के लिए, जो ITI किए उनके लिए बहुत सारे ट्रेड में है। तो सारा ट्रेड के डिटेल्स में मैं बताऊंगा। जब सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना है और वेबसाइट पर आने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में W dot Hindustan copper dot com डालना होगा। ये डालने के बाद आप हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के ये वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ दिख रहा होगा। तो यहाँ पे हम हमें जो रिक्रूटमेंट है उस पर जा, जाने के लिए यहाँ पे क्लिक करें करियर पे। करियर पे क्लिक करने के बाद आपको ये पेज खुलेगा जहाँ पे बहुत सारे रिक्रूटमेंट के बारे में न्यूज़ दे रहा है। तो सबसे नीचे आएंगे हम। सबसे नीचे आने पे हमको दिखेगा एक ये H C L M C P H R apprenticeship दो हज़ार अठारह, और इसमें लिख रखा है engagement of the trade apprenticeship under the trade apprenticeship act उन्नीस सौ इकसठ एट मलाजखंड कॉपर प्रोजेक्ट। ये डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश में है जहाँ पे आया हुआ है। ये 30 अक्टूबर से स्टार्ट हुआ था और 30 नवंबर तक चलेगा। और यहाँ पे क्लिक करके इसका नोटिस देख सकते हैं। यहाँ से अप्लाई ऑनलाइन है, लेकिन ये ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना है, ऑफलाइन है। आप फॉर्म भर के सबमिट करना है इसको ऑफलाइन। तो चलिए इसे डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या डिटेल्स है। और यहाँ पे हम देखेंगे कि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड मलाजखंड ताम्र परियोजना, मलान मलाजखंड ताम्र परियोजना है जो मध्य प्रदेश में है और बालाघाट एक डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का, वहाँ पे है। तो इसमें लिख रहा है कि एनसीबीटी और एससीवीटी दोनों चलेगा। सबसे बड़ी बात है कि अगर एससीवीटी से या एनसीबीटी से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कंडीशन और कि the candidate who है passed prior to the year दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह से पहले पास होने वाले इसमें अप्लाई करेंगे। और इसका जो स्टाम्प पेपर है पचास रुपये का होगा। और इसमें जो सीट की संख्या दिखा रहा है, इलेक्ट्रीशियन के लिए पच्चीस है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स के लिए दो है, मैकेनिक्स डीजल के लिए ग्यारह है, वेल्डर के लिए पंद्रह है, फिटर के लिए दस है, टर्नर के लिए आठ है, एसी और रिफ्रिजरेशन मैकेनिक्स के लिए दो है, ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के लिए तीन है, ड्राफ्टमैन सिविल के लिए तीन है, सर्वायर के लिए तीन है, कारपेंटर के लिए तीन है, प्लम्बर के लिए दो है। टोटल एटी सेवन पोस्ट है जिसमें आपको अप्लाई करना है अप्रेंटिसशिप के लिए। और इसमें अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें जो फॉर्म है, मैं फॉर्म लास्ट में दिखा दूंगा, उसे डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद पूरे डिटेल्स भरने के बाद और caste certificate, qualification certificate, technical certificate और एकेडमिक रिकॉर्ड है जिसका सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको इसमें अटैच करना है। इसके साथ दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ में चाहिए। और इसका जो एड्रेस है भेजने का, ऑफलाइन भेजना है, भेजने का एड्रेस है manager Hindustan copper limited, Malakand copper project, तहसील बिरसा और पोस्ट ऑफिस है मलाखंड, डिस्ट्रिक्ट बालाघाट, मध्य प्रदेश। ये एड्रेस आप यहाँ से लिख लेंगे, इस एड्रेस पर सेंड कर देंगे।
और जिसका पिन कोड दे रखा है four eight one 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 six, मतलब four eight triple one six है। और ये आपको 24 नवंबर से पहले पहुंचना चाहिए। अभी टाइम है, अगर आप स्पीड पोस्ट करते हैं तो पहुंच जाएगा। 24 नवंबर से पहले आपको भेजना होगा। इसके बाद आपको बहुत सारे प्रोसेस, प्रोसेस नहीं है इसमें ज़्यादा। आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपी देना है सर्टिफिकेट या मार्कशीट का, रिगार्डिंग एज, क्वालिफिकेशन, कास्ट के रिगार्डिंग आपको सर्टिफिकेट देना है। और लिखा है कैंडिडेट हु है पास्ट पीरियड द ईयर दो हज़ार सोलह must attach an affidavit on non judicial stamp paper duly attest by. हाँ, आपको अगर दो हज़ार सोलह से पहले पास हुए हैं या दो हज़ार सोलह में पास किए हैं तो आप एक स्टाम्प पेपर पे लिख कर ये चीज़ बनाकर नोट करके देना है। Magistrate of notary public to the effect that they have neither undergone apprenticeship training area nor then taken employment where. आपको एक नोटिस अटेस्टेड करके लिख कर देना है स्टाम्प पेपर पे कि मैं कभी इससे पहले अप्रेंटिसशिप नहीं किया हूँ और मैं 2016 से पहले पास कर गया हूँ, 2016 से पहले पास कर गया हूँ। इसके बाद आपको कॉपी ऑफ आधार कार्ड देना है और एक चीज़ इसमें और करना है, आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर लेना है, जिसके लिए आपको इसका जो अप्रेंटिसशिप का वेबसाइट है W dot apprenticeship dot G O V dot in, इस पर जाके आपका रजिस्ट्रेशन कर देना है। जो रजिस्ट्रेशन नहीं मिले नंबर मिलेगा उसको उसमें लिखना है। और मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो 25 साल है, जो 30 अक्टूबर तक मानना होगा। 30 अक्टूबर से पहले अगर 30 अक्टूबर तक 25 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसमें एज लिमिट में छूट मिलेगा 5 साल एस सी एस टी के लिए, 3 साल ओ बी सी के लिए और 10 साल है जो हैंडीकैप है उनके लिए। और इसके बाद नेक्स्ट जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें आपको टेस्ट होगा, मल्टीपल चॉइस रिटन टेस्ट होगा। इसमें जो क्वेश्चंस आएंगे उसको आपको करना होगा। इसके बाद शॉर्ट लिस्ट बनेगा और शॉर्ट लिस्ट में अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको अप्रेंटिसशिप करने दिया जाएगा वहाँ से। और इसमें जो रिटन टेस्ट का डेट दिखा रहा है इसका नाइन्थ दिसंबर, 9 दिसंबर का आपका रिटन टेस्ट होगा। और जो जगह है वो डी ए वी नोटिफिकेशन में इसका फॉर्म भी है जिससे आप अप्लाई करना है जिसको। और यहाँ पे देखिए पूरा एड्रेस लिखा हुआ है, इसी एड्रेस को आप यहाँ टू के बाद ये वाला एड्रेस आप कॉपी कर देंगे, जो लिफाफा का उसके ऊपर आप भेज सकते हैं। और यहाँ पे लिखा है application form for the trade apprentice, और ब्लॉक लेटर में सारा चीज़ लिखना है। इनकम्प्लीट अगर होगा तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर फोटो लगाना है आपको पासपोर्ट साइज, और इसके बाद आपको यहाँ पे जो लिखना है, ये नेम है, नेम ऑफ द ट्रेड, किस ट्रेड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और अपना नाम लिखना है, इसका फादर्स नेम, एड्रेस लिखना है, date of birth, age, category आपको लिखना है, जनरल, सीनियर, जनरल है, एस सी है, एस टी है, कौन सा, इसके बाद Aadhaar number, mobile number, email ID और कैंडिडेट जो रजिस्ट्रेशन नंबर है जो आप वेबसाइट पर किए होंगे apprenticeship dot G O dot V ये वेबसाइट पे, तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। इसके बाद एकेडमिक क्वालिफिकेशन लिखना है, आप किस इंस्टीट्यूट से कितना नंबर और कितने मार्क्स के साथ पास किया और ईयर ऑफ पासिंग क्या है, और टेक्निकल क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ जिक्र करना है। इसके बाद अंडरटेकिंग है, ये आपने सारा चीज़ पढ़ा है, समझा और यहाँ साइन करके आपको इसी लिफाफे में स्पीड पोस्ट कर दीजिएगा, जिससे आपकी जो लेटर है ये पहुँच जाएगा और मेरिट लिस्ट में आने की संभावना ज़्यादा रहेगी। इस फॉर्म को आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे, उसी के लास्ट में ये फॉर्म दिया हुआ है और इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जहाँ पर लिंक दे देंगे, जहाँ पर इसे डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना था, थैंक यू सो मच. फिर मिलेंगे आपसे एक नए वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।